नमस्काहर दोस्तों तो आज के सुरूर में हम बात करने वाले है ओपो के F11 Pro के बारे में क्योंकि इस फोन का जो पोस्टर है वो अब हमें देखने को मिलता है फिलिपकार्ट की वब साइट पे इसका मतलब ये फोन हमें बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा दोस्तों ओपो F 9 Pro का ये फोन सक्सेसर होने वाला है F9 Pro जो है वो हमें 2018 के आउगस्ट महने में देखने को मिला था तो साथ से आट महने के बाद अब हमें इसका सक्सेसर देखने को मिल रहा है और दोस्तों जो F11 Pro होगा वो काफी इंप्रोमाइज होगा काफी अपग्रेड होगा F9 Pro से यहा i am the most important शाहिए से इस में आपको देखने मिलेगा कॉलकूम की तरह से आने वाला snapdragon 855 वाला प्रोसेसर जिहा धुस्तों यह वही प्रोसेसर है जो आपको One Plus के upcoming One Plus 7 में देखने को मिलेगा क्या सच में आपको यह प्रोसेसर देखने को मिलेगा या फिर नहीं वो मैं बताउँ तो हम इसी के बारे में बात करेंगे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है नगोला आप देख रहें वक्टाटक चैनल को तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप से एक सवाल पूछना जाता हूँ क्या आप ओपो के फैन हो या फिर वीवो के क्योंकि ओपो का जिस तरह से एफ 11 प्रो आ रहा है उसी तरह वीवो का भी वी 15 प्रो आ रहा है वह थोड़ा सा बहतर इन होने वाला इस फोन से तो आप हमें प्लीज कमेंट बॉक्स में बताईए आप किस की तरफ जाएगे तो चलिए हमें बात करते हैं इस फोन की डिस्पले की तो दोस्तों इस फोन में आपको काफी बहतरी डिस्पले देखने को मिलेगा 6.5 इंच का फुल व्यू एमलेट डिस्पले जिया दोस्तों इस फोन की जो प्राइज है वो वीवो के वी प्रिप्टिन प्रो से कम होगी तो यहाँ पर वीवो के वी फिप्टिन प्रो में आपको देखने को मिलता है अंडर स्क्रेन फिंगर प्रिंगर्प्रिंट सेंसर जहाँ दोस्तों बट उसकी थोड़ी सी जोई वो प्राइज जादा होगी इस फोन की जो डीजाईन है वो काफी नहीं होगी इस फोन की बिल्ट कॉलीटी भी काफी बहतर होगी शायद से इस फोन में आपको polycarbonate मतलब की plastic की body देखने को मिल सकती है बट उस पे आपको glossy finishing देखने को मिलेगा तो एक बड़ी हा डिजाइन आपको देखने को मिलेगी, मिडल में आपको डुल कामेरा विट एलेडी फ्लैश देखने को मिलेगा, इस फोन में आपको ट्रिपल कामेरा देखने को नहीं मिलेगा, इस फोन में आपको डुल कामेरा देखने को मिलेगा, जिसमें की फॉर्स ले Megapixel के motivator antena लेकर 10 तो यहां पर 48 Megapixel जो और देखने को मिलेगे बत वीव के brethren विप 2 Pro में आपको जह वो शन्रीब क्या मर करें सेट अब देखने को मिलता है बात करें पॉप Pac तो यहां पर आपको देखने मिलेगी 32 Megapixel की वेर्ड की सब शेलफी जया दोस्तों 32 Megapixel की आपको इस phone में जो है वो selfie देखने को मिलेगी जो कि support करेगी AI technology को अब यहाँ पर आते हैं इस phone की performance की तरब तो दोस्तों यहाँ पर दो report सामने आई है जिसमें से first report में कहे रहे है कि इस phone में आपको देखने को मिलेगा Qualcomm की तरब से आने वाला Snapdragon 855 वाला processor जिया दोस्तों यह वो वही processor है जो आपको confirmly देखने को मिलेगा OnePlus K7 में and Samsung Galaxy S10 and Note 10 में तो दोस्तों मुझे नहीं लगता कि इस phone में आपको जब वो Snapdragon 855 वाला processor देखने को मिलेगा क्योंकि इस phone की price लगबग होने वाली है 25,000 तो इसनी कम price range में मुझे नहीं लगता कि Snapdragon 855 आपको देखने को मिलेगा and दूसरे report में कह रहे है कि इस phone आपको देखने को मिलेगा Mediatek का Helio का P80 क्योंकि जो P60 आया था वो आपको Oppo के F9 Pro में देखने को मिला था P70 आपको Realme के UN में देखने को मिलता है and जो P90 है वो आपको Realme के upcoming device Realme 3 Pro में देखने को मिलेगा तो confirm ली इस phone में आपको Mediatek का Helio का P80 इस phone में देखने को मिलेगा and दोस्तो P80 भी काफी दमदार processor है ये जाना जा रहे है अपनी AI technology को and दोस्तो इस phone में अगर आप gaming करते हो तो आपका जो phone है वो गरम भी नहीं होगा क्योंकि P80 काफी बहतर processor आपको देखने को मिलता है तो मुझे यहाँ पर लगता है कि confirm ली आपको जह वो Helio का P80 इस phone में देखने को मिलेगा तो दोस्तो यह था हमारा OPPO का F11 Pro इस phone की price लगबग 25,000 होगी यह phone कब तक आएगा तो दोस्तो इसके बारे में हमें confirm नहीं है बट यह phone जह वो लिस्ट हो चुका है फिर विवो के प्लीज बताई हमें comment box में तो दोस्तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना है अगर आपको यह वीडियो पसंदा आते है प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारा जो यूटुब चैनल वेक्टाटेक को प्लीज इसे subscribe कीजिए